Hello friends, welcome to study news. हाल ही में भारत और अमेरिका मिलकर हिंद महासागर में संयुक्त Navel exercise कर रहे हैं, जिसका नाम है PASSEX exercise. इसका शॉर्ट टर्म है PASSEX. भारत और चाइना के बीच चल रहे लद्दाख में स्टैंड ऑफ और जो हमारे 20 जवान वीर गति को प्राप्त हुए हैं, इन सभी मामलों में अमेरिका ने भारत का खुलकर साथ दिया है। और अमेरिका के स्टेट सेक्रेटरी माइक पोम्पियो ने भी चीन के एग्रेशन का विरोध किया है। ये Navel exercise भी भारत और अमेरिका की सहभागिता को दर्शाता है और इससे चीन पर भी दबाव बनता है। तो जानेंगे इस Navel exercise के बारे में कि इसमें भारत और अमेरिका के कौन-कौन से एयरक्राफ्ट, सबमरीन, शिप भाग ले रहे हैं। सो let us start. इस exercise में 90 फाइटर जेट 3000 नौसैनिकों के साथ अंडमान निकोबार के पास पहुंचा अमेरिकी aircraft carrier. चीन के साथ जारी तनाव के बीच अमेरिका ने South China Sea से लेकर हिंद महासागर तक अपनी गश्त बढ़ा दी है। चीन के नज़दीक South China Sea में युद्धाभ्यास खत्म करने के बाद अमेरिका नेवी के सातवें बेड़े में शामिल aircraft carrier यूएस निमित्ज अब अंडमान निकोबार द्वीप समूह के पास पहुंच गया है। अमेरिका के सुपर कैरियर्स में यूएस निमित्ज को बहुत ताकतवर माना जाता है। परमाणु शक्तियों से चलने वाले इस aircraft carrier को अमेरिकी नौसेना में 3 मई 1975 को कमीशन किया गया था। ये कैरियर स्टॉक ग्रुप 11 का अंग है, जो अकेले अपने दम पर कई देशों को बर्बाद करने की ताकत रखता है। 332 मीटर लंबे इस aircraft carrier पर 90 लड़ाकू विमान और हेलीकॉप्टर्स के अलावा 3000 के आसपास नौसैनिक तैनात होते हैं। Asia में अमेरिका के तीन aircraft carriers तैनात हैं। हिंद महासागर में चीन की बढ़ती गतिविधियों पर लगाम लगाने के लिए अमेरिका ने अपने तीन aircraft carriers को इस इलाके में तैनात किया है। इनमें से एक USS Ronald Reagan South China Sea में, जबकि UASS Theodore Roosevelt Philippine सागर के आसपास गश्त लगा रहा है। आपको मैं मैप में भी दिखा देती हूँ कि ये Navel exercise कहाँ चल रही है। ये है भारत और ये है चाइना। चाइना के दक्षिण में है South China Sea. यहाँ से मलक्का स्ट्रेट के बीच में ये exercise हो रही है। ये है मलेशिया और ये है इंडोनेशिया, इसके बीच में है मलक्का स्ट्रेट, जिसे मलक्का जलसंधि भी कहते हैं। हिंद महासागर में चीन को घेरने के लिए भारत के साथ अमेरिका, जापान और ऑस्ट्रेलिया साथ आए हैं। चीन के व्यापार का बड़ा हिस्सा हिंद महासागर के जरिए ही खाड़ी और अफ्रीकी देशों में जाता है। इसी रास्ते चीन का आयात निर्यात होता है। इसके लिए बहुत सारी शिप्स चाइना के लिए आती जाती हैं इसी रास्ते से।
अगर भारतीय नौसेना ने इस रूट को ब्लॉक कर दिया तो चीन को तेल समेत कई चीज़ों के लिए किल्लत झेलनी पड़ेगी। और अभी तक चीन पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर भी पूरा नहीं हुआ है। ऐसे में चीन इस रास्ते भी कोई आयात निर्यात नहीं कर सकता। चीन से जारी तनाव के बीच भारत भी अंडमान निकोबार द्वीप समूह के पास युद्धाभ्यास कर रहा है, जिसमें डिस्ट्रॉयर, बैटलशिप, पेट्रोल एयरक्राफ्ट और पनडुब्बी शामिल हैं। इनके अलावा submarine, M K fifty four light weight torpedo इस ड्रिल का हिस्सा हैं। इससे पहले मलक्का में भी भारत और जापान ने भी पिछले ही महीने ड्रिल की थी। भारतीय वायुसेना ने खतरनाक एंटी शिप हारपून मिसाइल से लैस 10 जगुआर लड़ाकू विमानों को अंडमान और निकोबार द्वीप समूह में कार निकोबार एयरबेस पर तैनात किया है। वैसे तो यह बेस भारत के पूर्वी तट से 1200 किलोमीटर दूर है, लेकिन दक्षिण पूर्व Asia के समुद्री मार्गों पर नज़र रखने के लिए ये एक महत्वपूर्ण क्षेत्र है। ये अभ्यास एक पासिंग एक्सरसाइज है, जिसमें परमाणु शक्ति से लैस यूएस निमित्ज और उसके तीन युद्धपोतों के साथ हिंद महासागर क्षेत्र में अभ्यास किया गया है। आप तो जानते ही हैं कि दक्षिण चीन सागर में चीन अपने आक्रामक व्यवहार को दिखा रहा है, जिससे उसके पड़ोसी देशों को खासा परेशानी उठानी पड़ रही है। इस Navel exercise में USS Nimitz guided missile cruiser, USS Princeton missile destroyer, US Sterett और यूएस राफेल जॉनसन के साथ America ने भारतीय युद्धपोत आईएनएस राणा, आईएनएस सह्याद्री और आईएनएस शिवालिक और मिसाइल के साथ अभ्यास किया जा रहा है। सो, ये थी इस Navel exercise के बारे में पूरी जानकारी। So thanks for watching this video. Please like, subscribe and.